वेल्कम बेक पो माई चैनल यह है लेक्चर 3 और इस लेक्षर में हम डिसकस करने वाले हैं अबाउट दा मॉड्यूल क्या होता है किस तरीके से हम इसका यूज करते हैं क्यों हम मॉड्यूल का यूज करेंगे और कैसे मॉड्यूल का यूज करना है यह सब कुछ आज हम यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं गाइस हमारा जो फ्रेंट एंड है यहाँ है एश्टेमेल शेस जावा इसकी को कंप्लेट हो चुका यदि आपने वह कंप्लेट नहीं किया है तो प्लीज आप प्लेलिस्ट को जाकर रैसिस कर लें और फ्रेंट को जाकर सीखें वीडियो लेट होगी है थोड़ा नाइन डेज लेट होगी है क्योंकि I am too busy with college verse बट अब जहें वीडियो जहें वो डेले अपलोड होगी टेंशन मतले बिलकुल भी और बस मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए मुझे आपसे सिर्फ like चाहिए और comment चाहिए अब बात कर लेते की module क्या होता है ठीक है लेकिए basically guys एक जो function होता है जैसे हमने जावा स्केट में function पढ़ाता एक function को ही guys module बोलता है इसका यूज केरता है module का यूज केराई है OK और यह set of function जो होता है अपनी जो application थी उसमें कशों क्या करते दें funds include garbage भी करते दें जैन् wij कि जो आप application बना रहे हैं उसमें आपको किसी function की जूरत पढ़ए यह है तो आप क्या करते हैं इस function को वहाँ पर include करते थे उस function को आप वहाँ पर use करते थे अपनी application में यह किसमें कर रहे थे guys हम यह सब कुछ हम javascript में कर रहे थे अब बात कर लेते हैं कि node.js में module कैसे use होता node.js में क्या है guys node.js में जो module है वो built-in modules हैं महाँ पर आपको module बनाने की आप शेक्ता नहीं है ठीक है javascript में क्या करते हैं हमें module को यानि की function को में बनाना पड़ता था और फिर मनलब जिस तरह की हमें requirement है application के coding जिस तरह का भी हमें logic apply करना है उसके coding हमें एक function को create करना पड़ता था उसके बाद हम जाकर application में use करते थे यानि की code के अंदर file में जो भी आप ठीक समझे file में application में project में हम उसको use करते थे लेकि node.js में ऐसा नहीं है node.js में built-in modules available हैं आप उनको आसनी से use कर सकते हैं वो पहले से बने हुए हैं इससे आप तो बहुत ज़्यदा टाइम भी बचता है एक बार नेट पर देख लेते हैं की module होता क्या है ठीक है चलता है chrome पर module in node.js तो सबसे उपर guys w3 school यह आरी यह देख लेते हैं यह अच्छी वेबसाइट है आप यहां से भी पढ़ सकते हैं को जिकत नहीं है what is a module in node.js तो यह कह रहा है consider module to be the same as javascript libraries यानि की node.js में module इस तरीके से जिस तरीके से javascript libraries थी किसमें java में a set of function you want to include in your application यानि की एक जो set था functions का जिसको हम यूज करते थे अपनी applications में इसी तरह module को यूज करते हैं किसमें node.js के अंदर किसमें application में ठीक है उसके बादे guys यहां पर built-in modules node.js has a set of built-in modules which you can use without any further installation यानि की node.js में क्या है built-in modules हैं जिनको आप बिना किस installation के यानि आपको कोई बी plugin installation करने का आसा नहीं है लेकि जावा subject के case में जब आप javascript libraries use का यूज करते हैं तो आपको plugin install करने पर नहीं है तब जाकर आप grasses की पुर्डरेशन का यूज कर पते हैं लेकि यहाँ पर ille इन modules हैं आपको किसी भी plugin को installation करने की आप सकता नहीं है आप direct module को use कर सकते हैं ओके look at or build in module reference for a complete list of module यानि कि यहाँ पर बात क्या के रहा है कि एक पूरी list है modules की ठीक है वो भी देख लेते हैं उसके लिए guys माल लिज़े आपके पास कोई requirement आती है माल लिज़े आप से कहा गया कि भाई एक file system create करो node.js का use करके तो जायशी बात है module का use करना पड़ेगा module से मतलब जो function बने हुए रखें उनका use करना पड़ेगा आपको simple अब आप सोचेंगे कि यार यह function कहां पर है कैसे मिन का use कर सकता है तो आपको कुछ नहीं करना है आपको इस website पर जाना है टीक है node.js ठीक है मैं पहले आपको बता दूँ कि आपको website पर कहे जाना है आपने इस link पर click करना था click करने के बाद website node.js.org उसके बाद आपको आना है docs पर जिसे आप docs पर आएंगे आपने वर्जन पर click कर देना है LTS वाले पर जैसे मिन आप से काता है कि एक file system create करो तो file system वाला module हमें ठूबना पड़ेगा है यहाँ पर कहीं पर दिख रहा है e के बाद f ok यह रहा file system तो यहाँ पर यह सब क्या है guys file system के module है ठीक है जैसे file head and data sync हो गया यह सब ठीक है आपको इनको याद करने का सकता है क्योंकि तने सारे हैं आप इनको याद भी नहीं कर पाऊ है जिस तरह की भी आपके पास requirement आ रही है module की project के अंदर आप सीधा next पड़ जाएं आप सर्च करें कि इस work के लिए कौन सा module है node.js के अंदर आप इसको इसमें type कर लें जो भी है Chrome पर आगर तो आपको सजेस्ट करतेगा Chrome की यह वाला module आप यूज करें ठीक है अप फिर आप जए उस module के बारे में थोटा सा पड़े लें उसकी detail क्या है और इसके coding आप उसको यूज करने है अब मैंने आप से कहा था कि एक file system क्रेट करना याई एक file को हमें क्रेट करने के बाद उसमें data को append करना पड़ेगा और हमें rename भी कर सकते हैं और उसमें data को delete पर सकते हैं तो जाइश सी बात है तो हमें इस तरह का module दूलना पड़ेगा जो file को write कर दे तो guys हम आएंगे यहां पर synchronous wali API पर ठीक है API है API है API में आने के बाद यहां पर तेखें यहां पर लिख रहा है fs.write file sync ठीक है fs.write file sync यानि कि हमें file का नाम देना पड़ेगा जो file हम create करना चाहाँ है write मतलब create और उसका data जो इसमें हमें data को डालना है तो इस तरीके से guys यह module यूज होगे तो उसके लिए guys हमें जाना पड़ेगा vs.code में हम practically देखें किस तरीके से हम एक module को create कर सकते हैं और वो किस तरीके से काम करेगा और जिस तरीके से एक file जाए हो file system जाए हो create होगा तो चलते हैं vs.code पर लेकिन उससे पहले एक थोड़ा सा मुझे question आ रहा है माइंड में यहां पर check कर लेता हूँ fs.openfs.write file तो इस तरह के हमें module यह हो suggest हो रहा है okay writing file with node.js the easiest way to create a file node.js to use the fs.write file API देखें हां पर यह मतलब suggest कर दिया हमें किस तरीके का हमें module use करना है तो आपने याद नहीं रखना है आपने सीधे chrome पर आकर search मारना है क्या module यूज करें अब चलते हैं vs code में तो गाई देखें आपने simply जब आपको किसी module को use करना है तो आपने यहां पर क्या करना पड़ेगा आपने require keyword का use करना पड़ेगा देखें एक बार चलते हैं आपने यह function है हमें क्या करना पड़ेगा हमें require function का use करना पड़ेगा with the name of the module कुछ इस तरीके से एक variable बनाना पड़ेगा यह http वाला module इसने use क्या हुआ है यहां पर एक server क्रेट करना right ahead हमें यहां पर क्या करना है file system क्रेट करना है तो हमें यहां पर fs वाला module क्यूंकि हमें यहां पर बता दिया गया है देखें fs fs यहांनि file system इस तरीके सभी का वो है तो यहां पर मैं लिखता हूँ पॉस्ट मैंने एक variable बनाया तो मैंने यहां पर लिखा fs is equal to क्या मैंने यहां पर यूज क्या require function का ठीक है require function का मैंने यहां पर यूज क्या और within the single quotes फिर आपने क्या करना है single quotes का यूज करना है fs जो भी आपने module यूज करना है ठीक है उसका नाम आपने यहां पर दे देना है जैसे file system है तो fs वो आपको net पर जाके देख लेना है कि कौन सा module आपको suggest हो रहा है हमने यहां पर require में क्या रखा fs require का मतलब हम यहां पर इस चीज की जुरत है अब हमें क्या करना है एक file को create करना है अब आप देख सकते हैं यहां पर सिर्फ तीन चीज है l03 chapter 1 dot html l1 dot html l2 dot js तो guys से film dot html के नाम से file create करें दे लेक्चर 3 है तो मुझे यहां पर l3 करके dot js का use करेंगे क्योंकि यह backend की लेंगे ठीक है node js हम यहां पर सीख रहे है तो dot js सही हम इस file को save करेंगे नाजी dot html से आप अब आप हम dot js सही save करेंगे यहां पर एक file हमारी create होगी है l3 dot js कोपी कर लेता हूं इसको उटा देता है l3 पर यहां पर मुझे एक file को create करना यहां पर कोई file नहीं है और यहां पर 3 file है L1 L2 L3 और यह कुछ ही मैज़िज है तो मुझे यहाँ पर यूज करना है Fs dot और मुझे क्या करना है फाइल क्रेट करना उसके लिए गाइस मैं यूज करूँ है यहाँ यहाँ पर राइट फाइल लेकिन मैं यहाँ पर तो मैं यहाँ पर नाम रख देता हूँ read.txt यह हमारा एक्स काम नहीं कर रहा है यह बड़ी लिक्कत करता है ठीक है बट कोई नहीं उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे क्या डेटा जो भी मुझे डेटा एट करना है उस फाइल में तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा hello creating file ठ यहाँ पर मैं alt plus z का भी यूज कर लेता हूँ ताकि मेरी लाइन आगे तक ना भागे तो मैं इसको उटा देता हूँ अभी देखिए यहाँ पर कोई file नहीं है लेकिन आप यहाँ पर एक file create होगी उसके बाद इसको करेंगे save save करने के बाद यह तो आप कर लें गाईस मैंने होता है कि आपको किस तरह के सरेंग करना है टर्मिनल में जाए न्यू टर्मिनल में जाने के बाद यह आ जाएगा आपकी विंडो ने खुलके नीचे आपने आपर टाइप करना है नोड और नोड अरे भाई क्या हो गया नोड टाइप करने के बाद आपने उस file का path लिख द इसका नाम लिखना है जैसे इसका नाम क्या है L3 अड़े भाई साथ गड़बड़ी गड़बड़ होती है तो यहाँ पर लिखना है L3.js इस तरीके से लेकिन यहाँ पर हमारी file नहीं है बट डोंट वरी हमने इसके लिए plugin का यूज किया हुआ है code runner का यहाँ पर run बटन दि फाइल क्रेट करने की इस नाम से read.txt तो यहाँ पर देखिए पहले यहाँ पर मौजूद नहीं थी अब यह फाइल यहाँ पर create हो चुकी है जैसे में इस पर click करूंगा तो आपको यहाँ पर data दिख रहा होगा hello creating file ओके यह path था मेरी file केतना लंबा जो कि मुझे निकालना पड़ता ओके लेकिन इसका एक तरीका है कालने का मैंने बताया था आपको lecture 2 में आपने कुछ नहीं करना इस पर click करो जब आप terminal open करने और आपको path नहीं पता है फिर आप क्या करो run active file तो आपको error मिलेगा उसके बाद ok कर देना यह आपको path मिलेगा इस path को आप copy कर लो copy करन हो जाएगा लेकिन हमारे पास plugin है हम plugin का इस्तमाल करेंगे बार बार ok ठीक है तो हमारी file जो है create हो चीग है hello creating file अब बात करते है कि इस file में मुझे कुछ add करना है मुझे क्या करना है कुछ add करना है तो मैं कैसे करूँगा add करने के लिए guys क्या होता है stream में हमने use किया था stream वा होता है सब्सक्ति सब्सक्राइब के कAlex में क्या होता है जब 2 requests एक साथ आती है तो पहले जो first request आती है वह . होती है और जह दूसरी क्याश्ट आती है वह वैट करती है तब तक जब तक पहली रिक्वेस्ट वहलेंघ कि यह송 और जाती है कि उसके बाद दूसरी क्यवेस्ट's व्करती है। यह स Commerce का यह तरीकह है रेकिन ने लिए स्थ self सेम तो उपर से हम जह है कौन सी फाइल में एपेंड करना एड़ेटा है read.txt में तो मैं इसको यहाँ पर कोपी कर लेता हूं और फिर यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा मैं टाइप भी कर सकता है लेकिन प्रोग्लम होई है हमारा एपस नहीं चला है तो उपर मैंने लिखा है hello creating file अम आ लिए मुझे इसके बाद एड़ करना है good morning hello creating file good morning okay good morning ठीक है तो क्या यह read.txt file में एड़ हो जाएगा बिलकुल होना चाहिए same करेंगे उसके बाद आपने run करना है जैसी मैं आपर run करूँगा तो देखिए hello creating file good morning यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा एक start white space देना पड़ेगा ठीक है okay तो उसके लिए पहले run करना पड़ेगा तभी तो यह update होगा space तो update हो चुका है hello creating file good morning तो इस तरीके से हम data को क्या कर सकते हैं guys add कर सकते हैं अब बात करते हैं माली जी आपने किसी file को read करना है तो आप किस तरीके से करें तो उसके लिए guys क्या करना है आपने यहाँ पर मैं use करूँगा fs. क्या मुझे करना है क्या read तो use करूँगा file sync कौन सी file को read करना है read.tst को तो मैं क्या करूँगा इसको copy कर लेता हूँ copy करने के बाद मैं brackets में इसको डाल दूँगा अगर यह file यहाँ पर create नहीं हुई है तो इसको read नहीं करेगा यह error दे लेगा यह file नहीं है लेकिन यहाँ पर यह file अल्रेडी है बनी हुई तो guys क्या करने इसको read कर लẠ इसके data को क्या कर लेगा read कर लेगा तो मैं क्या करता हूँ run करता हूँ ठीक है run करने के बाद क्या होगा अब हम्हें पता कैसे चलेगा यह read हो गई अल्Wowत पर SAM-チャンネル यmeye इन इसको क्या करू है थे डिड कर वेख है आपर और को बड़े हैं बढ़ अचर अ मैं यहां पर एक राइ नो जाएक बढ़े है का अब यहां पर रीड-ॉड यह पूरी की पूरी इसके वेलबी किसमा जाए रम आ जाएगी और यहां पर कंसॉल डोट-लो करते ही क्या हैं यह प्रिएंट हो जाएगा कराते हैं और भाई ये देरियस ने एरर एरर दिया क्या दिया fs is not defined fs is not defined define तो है read.read.read.txt तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर जो फाइल थी हमारी read.txt इसमें लिखा होता है hello creating file good morning इसने इसको read कर लिए buffer की form में 6865 यानि की buff data ठीक है यह है buff data अगर मैं बात करूं इसकी क्या मैं इसको कैसे निकाल सकता हूँ यानि की यहाँ पर note.js के अंदर यह एक feature है जिसके थुरू हम किसी भी file को bits की form में क्या कर सकते हैं read कर सकते हैं यह bits है 60 आ 65 60 लेकिन अब मुझे क्या करना है का इसको string में मुझे तो इसको string में read करना है न तो मैं string में कैसे read करूंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा इस buffer value को string में change करना पड़ेगा तो इसके लिए मैं क्या करूंगा इस toString function का यूज कर लोगा यही पर ही r.toString मैं इसको उपर भी यूज कर सकता हूं ठीक है वही मैं आपको बता दूँगा किस तरीके से पर पहले हम इस फाइल को read कर लेता है यहां पर एक function यूज कर लिया ताकि यह buffer value जो bits की form में जो value है यह string की form में आ जाए तो फिर से में इसको run कराऊंगा तो यहां पर आ जाएगा देखिए नीचे टैमपेड को run file.js हाँ अब ठीक है hello creating file good morning ओके काम करता हूं मैं यहां पर एक और console लेता हूं ताकि आपको संहिमाए कि इसने buffer को read किया और bits को read करने के बाद फिर इनको string में change गया तो एक मैंने console r किया यह console r.to string गया इसको मैं delete कर देता हूं और फिर से एक बार run करा देता हूं तो देखिए पहले buffer आया एक काम करता है इसके बाद मुझे एक और console लेना पड़ेगा बड़े console यूज हो रहे हैं भाई साब console.log और मैं आपर लिख दूंगा read file ठीक है read file read file ठीक है save उसके बाद फिर से run small use होगा ठीक है अब सही है देखिए buffer आया उसके बाद इसने का read file यहां पर semicolon use कर लेंगे save और फिर से run शड़ गया शड़ गया पूरा पूरा पैनल ठीक है buffer आया पर read file hello creating file good morning तो इस तरीके से guys क्या होगा एक file यह वो read हो जाएगी अमाली यह आपको इस file का नाम change करना है आपको इस file का नाम change करना है तो आप कैसे करेंगे हमें क्या करना होगा rename करना हो जाएड सी बात है तो यहां पर मैं लिख दूँगा file name change लेकिन मुझे लिखने की ज़रत नहीं वो आपको स्रीज़ स्रीज़ दिखाई देगा मैं यहां पर use करूँगा fs dot rename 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 sync file rename ok मुझे क्या करना पड़ागा old path उसके बाद new path उसके बाद new path old path से मतलब जो फाइल का पहले नाम था मुझे उसको लिखना पड़ेगा उसके बाद new file को लिखना पड़ेगा ठीक है new file मैं लिख देता हूँ यहां पर माल लीजे अभी यह थी read dot txt अभी यह थी read dot txt अभी लिख देता हूँ यहां पर my first file my first file dot txt txt को मैं यहां से copy कर लेता हूँ ठीक है txt अभी देखिए यहां पर फाइल का नाम क्या है read dot txt लेकिन जैसे ही रन करेंगे तो यहां पर फाइल का नाम क्या हो जाए गाई change हो जाए रहा देख सकते हैं आप read dot txt अट गया और यहां पर क्या आगया my first file dot txt okay और बाकी complete जैसे ही चला है ठीक है read file इसको भी read कर लिया है hello creating file good morning data को append भी कर लिया है और एक file को हमने create भी कर लिया है तो कुछ इस तरीके से हमने एक module को guys use किया है अपने requirement के uploading ठीक है अपने program में ठीक हमारी requirement ठीक हमें एक file system create करना है file code read करना है write करना है append करना है और उसका rename करना है आप भी एक file system create करें और उसमें और चीज़े करें data को delete भी करके देखें और और भी बहुत साज जो module से उनका use करके देखें I think आपको संजमा गया होगा तो please guys वीडियो को like कर दे share कर दे and channel को subscribe कर दे and comment जरू करें मिलते हैं next video में thank you so much धन्यवाल कर देखें